बांसवाड़ा में 12.75% मतदान हुआ है। और उस दूसरी तरफ झालावाड़ बारां में जहां dushyant singh और urmila jain bhaya के बीच में मुकाबला है, वहां मतदान का प्रतिशत है वो 13.26 रहा है। जोधपुर के अंदर 10.45 है फीसदी मतदान हुआ है। कोटा में 13.32% मतदान हुआ है। पाली में 10.50, राजसमंद में 11.77 और टोंक सवाई माधोपुर में 10.89% मतदान हुआ है। वहीं उदयपुर में 11.88% मतदान हुआ है। यानी अगर हम देखते हैं तो 10% से ऊपर का मतदान एवरेज है वो इन तमाम 13 कॉन्स्टिट्यूंसीज में हो चुका है सुबह 9 बजे तक। लीजा
बिल्कुल, आपने जैसा कि बताया विशाल कि अभी तक सबसे ज्यादा जो मतदान हुआ है वो बांसवाड़ा पर हुआ है और वाकई बांसवाड़ा की सीट जो है इस बार जो 13 सीटों पर जो चुनाव लोकसभा के दूसरे चरण में हो रहे हैं और मतदान की प्रक्रिया जारी है, तो सबसे हॉट सीट्स में शुमार है, क्योंकि आप देखेंगे कि कांग्रेस पार्टी से आए महेंद्रजीत सिंह मालविया ने भाजपा का कमल थामा, उसके बाद ये सीट हॉट सीट्स में शुमार हो गई और आप देखेंगे कि बाप के साथ गठबंधन हुआ और राजकुमार रोत इस बार चुनावी मैदान में है, तो उस प्रति जो लोगों में जो एक्साइटमेंट है, जो उत्साह है और जो जनता का प्यार है, मतदाताओं का जो प्यार है, वो बाकायदा प्रत्याशी को मिल रहा है, तो मतदान प्रतिशत अभी सबसे ज्यादा अधिक वहीं रहा है।
जी नहीं, देखिए वहां जो वोटिंग का ट्रेंड होता है लीजा, इसको समझना पड़ेगा कि आदिवासी अंचल है और वहां बल्क में वोट होती है, सामूहिक रूप से लोग इकट्ठा होकर वोट कास्ट करते हैं।
जी
वहां एक तरह से सामाजिक रीति रिवाज का एक हिस्सा हो गया है।
जी।
आदिवासी अंचल में हर त्योहार, हर सुख दुख की स्थिति में वो सामूहिक रूप से जो अपनी जिम्मेदारियां हैं वो निभाते हैं और यही लोकतंत्र के इस महापर्व को लेकर आदिवासी अंचल में तस्वीर सामने आ रही है। हालांकि जो आंकड़ा है उसके मुताबिक झालावाड़ और बारां में सबसे ज्यादा अब तक मतदान हो चुका है सुबह 9 बजे तक, क्योंकि यहाँ पर आंकड़ा है वो 13.26% का हो चुका है। 13% से ज्यादा का मतदान हो चुका है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundara raje के पुत्र dushyant singh और उनके सामने urmila jain bhaya, जिस रूप में वो चुनावी मैदान में उतरी हैं, मतदान का प्रतिशत है वो साफ तौर पर वहां नजर आ रहा है और मतदान का प्रतिशत है वो ज्यादा हो रहा है। इसका मतलब ये भी है कि वहां पर दोनों प्रत्याशियों ने अपने अपने खेमे के समर्थक और कार्यकर्ताओं को लेकर या बूथ मैनेजमेंट को लेकर बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं मेहनत है वो की है।
लगातार जिस तरीके से बड़े नेता लगातार अपने मतदान का प्रयोग करने के लिए मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं और इसी के साथ में आपको एक खूबसूरत वीडियो और दिखाते हैं जोधपुर से, जहां पर Singh Shekhawat खुद जो है मतदान केंद्रों पर खुद पर्चियां काटते हुए नजर आ रहे हैं। आप देखिए मतदान केंद्र पर बैठे हुए हैं और सहयोग करते हुए नजर आ रहे हैं।
और देखिए बूथ मैनेजमेंट और बूथ की जो ताकत है वो भारतीय जनता पार्टी के नेता समझ रहे हैं और इसीलिए मतदान केंद्र पर वो खुद बैठकर पर्चियां काट रहे हैं। जोधपुर के प्रत्याशी मतदाताओं को यहाँ पर देखिए अपने साथ में जो कार्यकर्ता है उनको उत्साहित करते हुए कहीं न कहीं नजर आ रहे हैं। और अपने आप में बड़ा चुनाव है, जैसा कि हमने कहा है, ओम बिरला हो, कैलाश चौधरी हो, गजेंद्र सिंह शेखावत हो, इन तमाम नेताओं के लिए चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि मोदी सरकार के अंदर पूरे 5 साल बड़ी भूमिका के अंदर ये तमाम चेहरे हैं वो नजर आते रहे हैं।
जी विशाल।
कोटा के अंदर लोकसभा अध्यक्ष जिस रूप में ओम बिरला का देश भर के अंदर उनकी चर्चा रही है, अब मुद्दा यह है कि वो तमाम जो चेहरे हैं अपने क्षेत्र में आकर महज एक उम्मीदवार रह जाते हैं और एक उम्मीदवार रहने के बाद में तमाम एक एक मतदाता को भगवान मानकर उनकी पूजा अर्चना करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे, उनकी सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे। और यही लोकतंत्र की खूबी है कि जिसको जनता सिर आंखों पर बिठाती है, फर्श से अर्श पर पहुंचाती है। और मतदान के दिन उनके प्रति आभार जताने का दिन है, उनसे वोट मांगने का दिन है, उनसे 5 साल का राजनीतिक जीवन दान है वो प्रत्याशी मांगते हैं इस पूरी कवायद में, और यही लोकतंत्र की खूबी है। लीजा
बिल्कुल विशाल, अर्श से फर्श पर पहुंचाने की बात जब आपने कर दी है तो देखिए आज तो जनता जनार्दन का दिन है, जनता का दिन है, जनता का त्योहार है और इस त्योहार को जनता जिस खुशी और जिस उत्साह के साथ मना रही है। और आज देखिए कि आज जनता ही राजा है विशाल, आज जनता ही सभी की किस्मत के जो फैसले हैं, जो ईवीएम मशीन में प्रत्याशियों की किस्मत के फैसले को आज कैद करेगी और जनता ही ये निर्णय लेगी कि किसके सर पर जीत का ताज होना है, किसके गले में जीत की माला होनी है। और आप देखेंगे कि किसको इस बार चुनावी रण में पछाड़ मिलेगी, इसका फैसला तो 4 जून को ही हो पाएगा। लेकिन उससे पहले जिस तरीके से चुनावी सरगर्मियां बढ़ी हुई हैं, इसी बीच में लगातार प्रत्याशी और उनके परिवारजन जो है लगातार मतदाता केंद्र पर पहुंच रहे हैं, मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं, चाहे उसमें निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भाटी का नाम क्यों ना हो या फिर अशोक गहलोत जो है अपने परिवार के संग पहुंचे हैं, Vaibhav Gehlot पहुंचे हैं और साथ ही साथ गजेंद्र सिंह शेखावत जोधपुर से भाजपा प्रत्याशी वो अपना जो है मत दे चुके हैं।
जी जी।
साथ ही साथ उम्मेदाराम बेनीवाल की अगर बात की जाए, बाड़मेर जैसलमेर सीट से उम्मेदाराम बेनीवाल भी जो है अपना मतदान दे चुके हैं और एक अनोखे अंदाज में ट्रैक्टर पर सवार होकर पहुंचे हैं हरीश चौधरी, जिन्होंने अपना मतदान करने के लिए जा रहे हैं। और साथ ही साथ अगर बात की जाए डिप्टी सीएम डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा की, वो भी अजमेर के लिए रवाना हो चुके हैं विशाल।
और इस बीच अब बड़ी खबर आ रही है, एक सरकारी कर्मचारी का जो बैलेट पेपर है वो वायरल हो रहा है। निर्वाचन विभाग इसकी जांच में जुटा हुआ है और डूंगरपुर जिले में कार्यरत कार्मिक का ये बैलेट पेपर है। ये कैसे सार्वजनिक हुआ है, ये कैसे वोट की अपील कर रहा है, इसकी तमाम पड़ताल है वो अभी की जा रही है। पूरा मामला क्या है इस पर भी बात करेंगे, लेकिन जो प्राइमा फेसी इंफॉर्मेशन आ रही है, एक सरकारी कर्मचारी का जो सर्विस वोट है वो पब्लिक डोमेन में आया हुआ है और उसको लेकर निर्वाचन विभाग है वो बहुत यहाँ पर गंभीरता से चीज़ों को देख रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundara raje, उनका भी मतदान करते हुए वीडियो आया है। मतदान करते हुए क्या कुछ कहा है ये हम आपको बताएंगे, लेकिन इस बीच अजमेर का जो आंकड़ा है वो भी आ चुका है लीजा, और अजमेर में अब तक का जो मतदान का प्रतिशत है वो 11.61% है, जिसके अंदर दूदू, किशनगढ़, पुष्कर, अजमेर उत्तर, अजमेर दक्षिण, नसीराबाद, मसूदा और केकड़ी, इन तमाम जगहों का मतदान प्रतिशत है वो सामने आ चुका है।
जी
अजमेर अपने आप में महत्वपूर्ण सीट है लीजा। इस अजमेर की अगर सीट की पूरी सियासी तस्वीर को समझें, जो अतीत का इसका राजनीतिक समीकरणों को समझें, तो साफ तौर पर ये बाहरी प्रत्याशियों की शरणस्थली रहा है।
जी
चाहे सचिन पायलट हो, चाहे किरण माहेश्वरी हो, तमाम जो बड़े नेता हैं वो यहाँ से उम्मीदवार रहे हैं।
जी
लेकिन अभी इस बार चौधरी वर्सेस चौधरी वहां पर मुकाबला हो रहा है, जिसमें अजमेर और किशनगढ़ इन तमाम जगहों पर चुनौतियां हैं वो अपनी अपनी दोनों पार्टियों के नेता हैं वो दे रहे हैं। रामचरण चौधरी डेयरी फेडरेशन से जुड़े हुए बड़े नेता, कांग्रेस से उनका जुड़ाव, उनको कांग्रेस ने टिकट दिया है। वहीं भागीरथ चौधरी जो सांसद रहे हैं अजमेर के, उनको फिर से टिकट मिला है। हालांकि विधानसभा चुनाव में भागीरथ चौधरी वो चुनाव जीत नहीं सके थे, लेकिन फिर भी उनको सांसद का टिकट मिला है और वहां पर चुनावी समीकरणों को एक नए सिरे से देखा जा रहा है कि अजमेर की जनता है वो क्या कुछ करती है। मुद्दों के लिहाज से अगर हम देखें, अजमेर अपने आप में महत्वपूर्ण है। मेयो कॉलेज की बात हो, जो एजुकेशन का जो हब है अंग्रेजों के ज़माने से अजमेर रहा है। इसके साथ में देश भर में इंजन का जो कारखाना है वो अजमेर में लगाया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम में, लेकिन आज भी वहाँ विकास की रफ्तार उस रूप में उतनी बढ़ नहीं पाई है जितनी की उम्मीद थी।
जी
तो अजमेर की जनता के सामने कई चुनौती हैं और उन चुनौतियों में कौन सा उम्मीदवार वो चुनती है, ये आज का दिन बड़ा महत्वपूर्ण है अजमेर के लिए। लीजा।
बिल्कुल बिल्कुल विशाल, आपने बिल्कुल सही कहा कि जनता की अगर आपने बात की और समस्याओं की यदि बात की जाए विशाल, तो आप देखेंगे कि अजमेर शहर के अंदर जनता जो है, जनता की समस्याएं हैं वो अधिकतर मूलतः देखी गई हैं कि पानी की जो समस्याएं हैं, पेयजल की समस्याएं हैं, उसको लेकर भी जनता ने अपनी बात कई बार रखी है। और साथ ही साथ आप देखेंगे फैक्ट्री से जो निकलने वाला जो दूषित पानी है उसकी समस्या भी कई बार जो है अजमेर में खुलकर सामने आई है, जिसको लेकर भी जनता ने अपनी राय रखी है। तो इन समस्याओं की यदि बात करें तो इस बार जो प्रत्याशियों के जो वादे हैं और प्रत्याशियों की जो बात है, जनता के बीच में जब वो मौजूद हुए तो जनता ने उनसे अपनी समस्याएं भी रखी हैं। लेकिन देखने वाली बात यह है कि जीत का ताज किसके सर पर होगा, कौन जीतने वाला है, ये तो 4 जून का परिणाम तय कर पाएगा। लेकिन उसके बाद सबसे अहम बात यह होने वाली है कि जो भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस पार्टी क्यों ना हो, दोनों ही पार्टियों ने जो भी जनता के बीच रहकर जो वायदे किए हैं, जो वादा किए हैं, क्या वो उनको पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। और फिलहाल जैसा कि आपने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री vasundara raje सिंधिया भी जो है अपना वोट दे चुकी हैं, अपना मत दे चुकी हैं। कुछ ही समय में वो तस्वीरें भी बाकायदा हम आपको वहां से लाइव दिखाएंगे और किस तरीके से उन्होंने मतदान दिया है, क्या जनता की भीड़ वहां पे मौजूद है, क्योंकि आप देखिए कि उनके पुत्र जो है इस बार झालावाड़ 12 सीट से खुद जो है चुनावी मैदान में है। तो लंबे समय से अपने पुत्र के समर्थन में जनसभाओं को संबोधित करते हुए भी vasundara raje सिंधिया नजर आई थी। विशाल
जी हाँ, vasundara raje के लिए ये पिछले जो दो चुनाव हैं उससे ये चुनाव कुछ अलग है।
जी।
इस चुनाव में उनके बेटे dushyant singh हैं, वो चुनाव लड़ रहे हैं और पूरा ध्यान एक तरह से 12 झालावाड़ जो लोकसभा सीट है उसको उस पर फोकस उन्होंने कर रखा है। पहले ये होता था कि पूरे प्रदेशव्यापी दौरे होते थे vasundara raje की।
जी।
20-22 साल की rajasthan की राजनीति को कवर करते हुए हमने ये तस्वीरें देखी हैं, लेकिन इस बार तस्वीर का रुख कुछ और है। मुख्यमंत्री पद उनको नहीं मिला है और उसका असर साफ तौर पर उनकी राजनीतिक जो उनकी पहचान है, पहचान तो कायम है लेकिन जो दायरा है उसके रूप में देखी जा रही है। उनका दायरा कहीं ना कहीं सिमट गया है और झालावाड़ बाड़ा के आसपास ही वो अपनी भूमिका है वो देख पा रही हैं। ये अपने आप में महत्वपूर्ण है भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति के लिहाज से। इस बीच हमारे साथ में कुछ और सहयोगी हैं, वो लगातार जुड़ेंगे, उनसे लगातार हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं। सिरोही से हमारे साथ में तुषार पुरोहित हैं, वो जुड़ चुके हैं। तुषार, जालौर सिरोही बहुत बड़ी और महत्वपूर्ण सीट है और बूटा सिंह का वहां पर एक दौर में डंका बजता था, एक दौर में वहां पर बंगारू लक्ष्मण है या उनकी पत्नी सुनीता लक्ष्मण है, वो भी चुनावी मैदान में उतरी हैं।
जी।
तो जालौर सिरोही के समीकरण इस वक्त क्या कह रहे हैं? लुम्बाराम और Vaibhav Gehlot के बीच में चुनाव ये हो रहा है और मतदाता है उनका क्या रुख है, कम से कम वोटिंग परसेंटेज के लिहाज से? आप किसी मतदान केंद्र के बाहर ही खड़े हैं, क्या नजारा देख रहे हैं वहां पर?
जी बिल्कुल विशाल, बता दूं कि जालोर सिरोही लोकसभा सीट प्रदेश भर में हॉट सीट मानी जा रही है। एक तरफ किसान पुत्र भाजपा के प्रत्याशी Lumbaram Chaudhary चुनावी रणभेरी में भाग्य आजमा रहे हैं, फिर दूसरी तरफ सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बैठे हैं। और मतदान प्रतिशत के बारे में बता दूं तो दोनों ही पार्टियों के लिए 2019 की तुलना में प्रथम चरण में जो मतदान का रेशियो घटा है 58% था, उसको लेकर चिंताएं थी। अब द्वितीय चरण के मतदान से पूर्व हमने देखा, चाहे भाजपा की बात करूं या कांग्रेस की, दोनों ही पार्टियों के दिग्गज नेताओं ने सिरोही जालोर संसदीय क्षेत्र में, जैसे भीनमाल में प्रधानमंत्री की रैली हुई, इधर कांग्रेस ने अशोक गहलोत लगातार फील्ड में सिरोही डिस्ट्रिक्ट सहित जालोर में मुस्तैद दिखे गए। तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टियों की चिंताएं थी कि 2019 की तुलना में जो मतदान का रेशियो घटा है उसको कैसे बढ़ाया जाए। डोर टू डोर कैंपेन की गई, मतदाताओं को जागरूक किया गया। दूसरी तरफ भारत निर्वाचन आयोग द्वारा भी तमाम वो मतदान केंद्र पर प्रयास किए गए हैं ताकि मतदाताओं को मतदान देने आते समय किसी भी प्रकार की असुविधाएं नहीं हो, उसको लेकर छाया की व्यवस्था हो, वहां पर उनके लिए टेंट की बांधे गए हैं ताकि उनको धूप में खड़ा नहीं रहना पड़े। आज सुबह से जैसे ही हम मतदान केंद्र पर पहुंचे 7 बजे, तो मतदान केंद्र पर लंबी लंबी कतारें नजर आई और आप जैसे मेरे पीछे देख रहे हैं मतदाता अभी भी मतदान करने के लिए मतदान केंद्र पर पहुंच रहे हैं। कहीं ना कहीं तमाम जो प्रयास नवाचार थे भारत निर्वाचन आयोग के, वो यहाँ मौके पर देखने को मिल रहे हैं। जी विशाल।
तो वहां पर चुनाव प्रचार जिस रूप में चला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर पहुंचे थे, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत वहां पर लगातार डटे रहे और जालौर और सिरोही दोनों क्षेत्रों के अंदर अगर विधानसभा चुनावों के लिहाज से अगर देखते हैं तो परिणाम किसके पक्ष में रहे हैं तुषार वहां पर?
जी बिल्कुल, बता दूं जालोर सिरोही संसदीय क्षेत्र में 8 विधानसभाएं हैं और सिरोही की मैं बात करूँ 3 विधानसभा क्षेत्रों में 2 बार भाजपा अभी कायम है, पिंडवाड़ा आबू पिंडवाड़ा में भाजपा का डंका है, वहीं रेवदर में कांग्रेस के खाते में है, तो सिरोही विधानसभा क्षेत्र भाजपा के जिम्मे है। तो ऐसे में भाजपा विधानसभा में इस क्षेत्र से अव्वल रही है, तो कहीं ना कहीं भाजपा के लिए क्षेत्र भाजपा का गढ़ माना जाता है जालोर सिरोही। उसमें जो प्रधानमंत्री की रैली हुई है उसके बाद मतदाताओं में भी काफी उत्साह नजर आ रहा है। अल सुबह से ही हर मतदान केंद्र जहां जहां हमने जाके देखा, मतदान करने वाले मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें हमें यहाँ देखने को मिली और मतदाता बड़े उत्सुकता से भाग ले रहे हैं। वही भाजपा हो या कांग्रेस, उन्होंने हर मतदाता को पहुंचने के बूथ लेवल तक के प्रयास हो या कहीं दोनों ही पार्टी के राजनीतिक दिग्गजों की रैलियां हो, उनके।
जी जी तुषार, हम चाहेंगे अगर आपके खबर आ रही है vasundara raje का क्या कुछ बयान है ये आपको हम दिखाते हैं। वोट कास्ट करने के बाद में vasundara raje ने क्या कुछ कहा है अपने पुत्र की जो संसदीय सीट है और उनका अपना निर्वाचन क्षेत्र है उसको लेकर वहां पर डटी हुई हैं vasundara raje झालावाड़ के अंदर, और वहीं से समझिए क्या कुछ कह रही हैं तस्वीरों के जरिए और उनके बयानों के जरिए।
देश विकास चाहता है, इसलिए आने वाले इस चुनाव के अंदर फिर से इस चुनाव के बाद फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी और तीसरी बार मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे। बारा झालावाड़ के सांसद Dushyant Singh ji को बहुत अच्छा, माने एक किस्म से बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है। ये झालावाड़ बारा के लोग तो सब हमारे वैसे भी परिवार के लोग हैं और उनका प्यार और समर्थन हमेशा मिला है। तो इस बार भी कैंडिडेट के रूप में भारतीय जनता पार्टी की ओर से dushyant singh जी लड़ेंगे, उनको बहुत अच्छा समर्थन मिलेगा और मुझे विश्वास है कि वो एक इतिहास फिर से बनाएंगे। मुझे ये भी विश्वास है कि rajasthan के अंदर rajasthan की जनता पूरा समर्थन देगी और फिर से भारतीय जनता पार्टी को एक ऐतिहासिक विक्ट्री में लाके छोड़ेगी।
मैम, लगता है कोई मुकाबला है झालावाड़ में, क्योंकि दुष्यंत
देखिए, इलेक्शन इलेक्शन होता है जी, इसलिए कौन किसका मुकाबला ये और कैसा मुकाबला ये कोई कह नहीं सकता। ये एक तो ईश्वर के हाथ में है और हमारी ईश्वर रूपी जनता के हाथ में है, इसलिए टेकन फॉर ग्रांटेड कभी नहीं कर सकते।
आपने भी पिछले कई दिनों से लगातार यहाँ काफी मेहनत की, तो जनता का किस प्रकार का रुझान देखा?
मैं समझती हूँ कि मेहनत से ज्यादा मैंने इनके सब के साथ मिलना मिलाना, घूमना फिरना और इनका प्यार लेना, यही इसका मजा लिया है। और क्योंकि मैं अब इतने सालों से इनको अच्छी तरह से जानती हूँ, मुझे मालूम है कि इनका रुझान अच्छा रुझान है और जिस तरीके से उन्होंने अभी तक हम लोगों को साथ दिया उसी तरीके से उनको साथ देने का काम करें।
कौन सा बहुत मजा आ रहा है। तुम्हारे थोड़ा घूम का मजा कम करो।
तो vasundara raje अपने पोते के साथ में, और उनके पोते का लोकसभा चुनाव के अंदर ये पहला वोट था, विधानसभा चुनाव में भी वो वोट कास्ट कर चुके हैं, लेकिन वहां की जो परिस्थितियां हैं और भारतीय जनता पार्टी की जीत को लेकर उनके क्या कुछ दावे हैं ये आपने सुना है।